Having a credit card in your pocket is a symbol of रईसी, but if it comes to American Express credit card तो अनदर लेवल आ जाता है। एंड येस, अब American Express credit card का अप्रूवल विदाउट इनकम प्रूफ मिल रहा है एंड बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका कार्ड अप्रूव हो जाएगा बिना इनकम डॉक्यूमेंट फर्निश किए। सिर्फ आपको केवाईसी करना होगा एंड अप्रूव हो जाएगा। मेरे साथ छः लोगों ने और ने इस क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई किया था। सेम प्रोसेस, सेम मेथड हमने फॉलो किया और साथ में से छः लोगों का ये क्रेडिट कार्ड अप्रूव्ड हो गया विदाउट डॉक्यूमेंट्स। क्या है प्रोसेस, क्या है टिप्स, सारी की सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Without further delay let's get into the details. American Express ने जब अपना कमबैक किया उसके बाद इन्होंने अपने जो सर्विसेबल एरियाज़ थे उनको इंक्रीज़ किया एंड जो अप्रूवल का क्राइटेरिया था उसको डाउनग्रेड किया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को क्रेडिट कार्ड दिया जा सके, क्योंकि काफ़ी लंबी टाइम तक ये अपने कस्टमर्स को क्रेडिट कार्ड दे नहीं पाए थे। जब कार्ड इन लोगों के इशू होने शुरू हुए तो अब अप्रूवल इतना अच्छा नहीं आ रहा था, बट कुछ टाइम से देखने में आ रहा है कि एक इनके स्पेसिफिक क्रेडिट कार्ड का अप्रूवल रेट काफ़ी अच्छा आ रहा है, जिसका नाम है American Express membership rewards credit card, जिसको हम mrcc नाम से भी जानते हैं। इस क्रेडिट कार्ड को अगर मेरे बताए हुए तरीके से आप अप्लाई करते हैं, क्योंकि हम सात लोगों ने उसी तरीके से अप्लाई करने की इसको कोशिश की एंड छः लोगों का कार्ड अप्रूव्ड हो गया एंड आपको भी ये क्रेडिट कार्ड मिल सकता है। तो इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आपको इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करना होगा। रीज़न बीइंग, जब आप इस क्रेडिट कार्ड को रेफरल लिंक के थ्रू अप्लाई नहीं करते तो इस पर आपको वन थाउजेंड रुपीज़ का ज्वाइनिंग फ़ी देना होता है plus taxes and annual fee देना होता है साढ़े चार हज़ार रुपये का प्लस टैक्सेस। बट अगर रेफरल लिंक से आप इसको अप्लाई करते हैं, क्योंकि इनका स्पेशल प्रोग्राम होता है Amex का कि रेफरल लिंक के थ्रू आपको ज्वाइनिंग फ़ी नहीं पे करना पड़ेगा एंड जो इसका annual fee four thousand five hundred rupees है वो टोटली डिक्रीज़ होके one thousand five hundred annual fee के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। प्लस वेलकम बेनिफिट में आपको इस कार्ड पे जो है फोर थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं, बट यहाँ पे आपको टू थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे रेफरल में, बट आपको ज्वाइनिंग फ़ी नहीं देना पड़ेगा। तो it is a better deal. अब मैं बता देता हूँ इस कार्ड को अप्लाई कैसे करना है। जब आप क्लिक करेंगे लिंक पे तो ये आपको रिडायरेक्ट करेगा Amex की वेबसाइट पे, बट आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको जो प्लेटिनम ट्रैवल क्रेडिट कार्ड है इसका ऑप्शन दिखाएगा, आपको मेंबरशिप रिवॉर्ड क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिखेगा। बट आपको नीचे अप्लाई नाउ के नीचे व्यू आर अदर कार्ड्स पे क्लिक करना होगा, क्योंकि आप जो है ट्रैवल क्रेडिट कार्ड अप्लाई करेंगे तो उसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि mrcc पे ही अप्रूवल अच्छा आ रहा है। तो यहाँ पे आप जब क्लिक कर लेते हैं तो यहाँ पे जितने भी क्रेडिट कार्ड्स हैं American Express के सारे दिखा देता है, बट आपको चाहिए mrcc।
तो यहाँ पे जब आपको लिस्ट में mrcc आ जाता है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको पहले तो वेलकम बेनिफिट में 2000 रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे एंड इसका जो ज्वाइनिंग फ़ी है वो आपको पे नहीं करना होगा, बट आपको 90 डेज़ के अंदर अपने क्रेडिट कार्ड से 5000 रुपीज़ स्पेंड करने होंगे इस फ़ी को वेवर कराने के लिए। एंड जो 4500 रुपीज़ का आपको एनुअल फ़ी देना था वो रेफरल लिंक के थ्रू सिर्फ आपको एक हज़ार पाँच सौ रुपये प्लस टैक्सेस देना होगा। अब आप लर्न मोर पे क्लिक करते हैं तो आप एप्लीकेशन पेज पे आ जाते हैं mrcc के। तो यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है एंड इसके बाद आपको अपना जो फॉर्म है वो फिल करना होगा। यहाँ पे आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख सकते हैं कि आप एम्प्लॉयड होने चाहिए। अगर आप सैलरीड हैं तो साढ़े चार लाख रुपये आपकी सैलरी होनी चाहिए पर एनम, एंड अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपकी एनुअल इनकम छः लाख रुपये होनी चाहिए। बट ये नहीं है, जो मैं टिप आपको देने वाला हूँ उसी के थ्रू अप्रूवल मिलने का चांस है। सर्विसेबल एरियाज़ की जो लिस्ट है वो इंक्रीज़ हो चुकी है। यहाँ पे लिखा हुआ है अहमदाबाद, बेंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर। तो आप पूरी लिस्ट को पढ़ सकते हैं एंड आप चेक कर सकते हैं कि आपकी सिटी में सर्विसेबल है या नहीं। अगर आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं, जैसा आपको पता है दिल्ली और उसके आसपास के एरिया को एनसीआर कहा जाता है, जैसे कि गाज़ियाबाद, गुरुग्राम एट्सेट्रा, इन एरियाज़ में भी अगर आप रहते हैं तो आप इस कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना एक नॉर्मल सा फॉर्म भरना होता है, कुछ बेसिक डिटेल्स देनी होती है। नीचे जब आप स्क्रॉल डाउन करके आते हैं तो यहाँ पे है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जिससे आपको अप्रूवल मिल सकता है। एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पे आपको जब क्लिक करना है तो यहाँ पे आपको पूरी लिस्ट दिखा दी जाती है। आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा सैलरीड प्राइवेट सेक्टर। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपसे पूछता है आपकी एनुअल इनकम। mrcc का अप्रूवल आपको विदाउट डॉक्यूमेंट लेना है तो आपका सैलरी यहाँ पे आपको मेंशन करना है eight lakh to ten lakh per annum, ठीक है। मतलब प्राइवेट सैलरीड एंड जो आपकी एनुअल सैलरी होगी वो आठ से दस लाख रुपए, आठ से दस लाख याद रखिएगा। इसके बाद आपको ये जो फॉर्म है अपना सबमिट कर देना है। इसके बाद भी आपको कुछ बेसिक डिटेल्स अपनी भरनी होगी फॉर्म में, उसको जब आप फिल कर लेते हैं तो एंड नेक्स्ट पेज पे आपको दिखा देता है congratulations, you have been conditionally credit approved for the membership rewards credit card with a credit limit of 2.5 lakh to 3 lakh and no requirement of income verification documents, terms and condition apply. तो यहाँ पे आपको बता देता है कि आपको इनकम डॉक्यूमेंट्स नहीं देना होगा। इसके बाद नीचे आपको फिर से अपना थोड़ा सा फॉर्म भरना है। यहाँ पे बेसिकली आपको जो आपने वहाँ पे प्राइवेट सैलरीड लिखा था उसकी एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स आपको यहाँ पे देनी होगी, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पे अपनी एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स भरने के बाद नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा कि आप अपने कार्ड पे नाम कौन सा चाहते हैं। एक टेम्पररी पिन आपको यहाँ पे बनाना होगा। यहाँ पे पहले से ही आप अपने क्रेडिट कार्ड का जो पिन है वो सेट कर लेते हैं, बाद में उसको चेंज कर सकते हैं। एंड यहाँ पे भी कुछ थोड़ी सी अपनी बेसिक डिटेल्स भरने के बाद आपको अपना फॉर्म सबमिट कर देना है एंड दैट्स इट। इसके बाद आपका फॉर्म सबमिट हो जाता है और आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा वीडियो केवाईसी का। अगर यहाँ पे ऑप्शन मिलता नहीं तो आपको ईमेल आ जाएगा। ईमेल के थ्रू फिर या फिर यहाँ से डायरेक्टली आप सुबह नौ बजे से लेकर शाम के नौ बजे तक अपना वीडियो केवाईसी कर सकते हैं। आपको यहाँ पे आधार जो है ऑनलाइन ही वेरीफाई करना होगा डिजी लॉकर के थ्रू या फिर अदरवाइज़।
और इसके बाद आपका जो वीडियो के वाई सी है वो कनेक्ट हो जाता है। वहाँ पे आपका सिर्फ पैन कार्ड वेरिफिकेशन करते हैं, आपका एड्रेस करते हैं कंफर्म, और आपकी कंसेंट लेके फॉर्म सबमिट हो जाता है। And if you are lucky enough तो 24 घंटे से लेकर 48 घंटे के अंदर आपका अप्रूव्ड का मैसेज आ जाएगा। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मेरा आया, मुझे सिर्फ दो घंटे में अप्रूव्ड आ गया था वीडियो के वाई सी कंप्लीट होते ही, सेम डे। तो पूरा प्रोसेस दो घंटे का था, फॉर्म भरने से लेके कार्ड अप्रूवल तक का। अगर आप डाउटफुल हैं कि आपको इनकम डॉक्यूमेंट देना होगा या नहीं देना होगा, तो आपके पास जो ईमेल आया है वहाँ पे नीचे जाके देख सकते हैं कि कहीं आपसे कोई एडिशनल डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट तो नहीं है। अगर है तो थोड़ा सा पेज फंस सकता है, अगर वहाँ पे ऐसा ऑप्शन नहीं आया तो आपका कार्ड अप्रूव हो जाएगा विदाउट एनी डॉक्यूमेंट। ये वीडियो बनाने की ज़रूरत सिर्फ इस वजह से पड़ी क्योंकि American Express का अप्रूवल लेना बहुत मुश्किल होता है अगर आपके पास फर्निश करने के लिए इनकम डॉक्यूमेंट्स नहीं है जो इनकी रिक्वायरमेंट है। But according to the trends इस टाइम पे mrcc का जो है अप्रूवल रेट काफ़ी अच्छा आ रहा है। एंड अगर आप चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो 90 डेज़ के बाद इनका कोई दूसरा कार्ड भी अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि स्मार्ट अर्न क्रेडिट कार्ड है तो आप इसके American Express के क्रेडिट कार्ड्स का बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये एक सिंपल सा तरीका है जिसके थ्रू आप American Express credit card को अप्लाई कर सकते हैं एंड अपने बटुए की चार चांद बढ़ा सकते हैं, क्योंकि उसमें से जब Amex निकलेगा तो भोकाल बनेगा। वो बात अलग है कि आपका पीओएस मशीन वाला उसको एक्सेप्ट करने से मना कर देगा, क्योंकि उसको पता है कि बहुत सारा उस पर उसको चार्ज देना पड़ेगा, <laughs> बट भोकाल तो भोकाल है। इस कार्ड पे आपको हर पचास रुपये स्पेंड करने पे एक मेंबरशिप रिवॉर्ड मिल जाता है एंड इस पे कुछ माइलस्टोन बेनिफिट्स हैं। अगर आप हर महीने पंद्रह सौ रुपये के चार ट्रांजैक्शन करते हैं तो उस पर आपको एक्स्ट्रा वन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं और एक महीने में अगर आप बीस हज़ार रुपये स्पेंड कर लेते हैं तो एक्स्ट्रा वन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं। तो बीस हज़ार रुपये स्पेंड करने पे आपको चार सौ पॉइंट मिलेंगे एंड बीस हज़ार रुपये का माइलस्टोन कवर करने के लिए वन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे एंड पंद्रह सौ रुपये के चार ट्रांजैक्शन करने के लिए आपको यहाँ पे फिर से आपको वन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। तो आप बीस हज़ार रुपये हर महीना खर्च करके दो हज़ार चार सौ रिवॉर्ड पॉइंट्स जो है अर्न कर सकते हैं। एक रिवॉर्ड पॉइंट की जो वैल्यू है अगर आपको उसको फ्लिपकार्ट या फिर अमेज़ोन के वाउचर में कन्वर्ट कर दें तो वही चालीस पैसा के आसपास आ जाती है। तो ऑलमोस्ट आप बीस हज़ार रुपये स्पेंड करके हर महीना अपने इस क्रेडिट कार्ड से एक हज़ार रुपये बचा पाएंगे। अदर अगर एलिजिबिलिटी के बारे में इस कार्ड की बताऊं तो आपकी मिनिमम एज एटीन होनी चाहिए। आपके पास अगर पहले से किसी अदर बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो इस कार्ड के अप्रूवल के चांसेस बढ़ जाएंगे। एंड अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो कम से कम आपकी जो कंपनी है वो एक साल से वर्किंग होनी चाहिए। तो ये कुछ ऐसी एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज हैं जो इस क्रेडिट कार्ड के साथ एसोसिएटेड हैं। बट मोस्ट इंपॉर्टेंटली क्या है, वही आठ से दस लाख रुपए एनुअल इनकम एंड आपका जो प्राइवेट सेक्टर में आप से एम्प्लॉयड हैं, तो दीज आर सम क्राइटेरियाज, अगर आप इनको लगाते हैं तो आपका कार्ड अप्रूव होने के चांसेस काफ़ी अच्छे हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप ऐसे वीडियोस हमेशा देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.